स्वागत है आपका हमारे यूटूब चैनल पर दोस्तो आज हम देखेंगे कि आपका दिमाग कितना तेज काम करता है हम आपसे 15 जीके के सवाल पूछेंगे जिनका जवाब आपको नीचे कमेंट बॉक्स में देना है तो चलिए देखते हैं कि आप कितने सवालों का सही जवा आप देपाते हैं सवाल नंबर एक दिल्ली के लाल किला में मोती मस्जित का निर्मान किस ने किया था आपका ओप्सन है ए अकवर ने बी सा जहां ने सी और इंग जेब ने डी जहांगीर ने आपका सही ओप्सन हो जाएगा सी और इंग जेब ने सवाल नंबर दो रवीवार की छुटी कब से लागू हुई आपका ओप्सन है आपका सही ओप्सन हो जाएगा सवाल नंबर तीन किस फल में कभी कीरे नहीं पड़ते हैं आपका ओप्सन है आपका सही ओप्सन हो जाएगा सी केले के फल में सवाल नंबर चार किस फिल्म में सबसे ज्यादा गाने हैं आपका ओप्सन है ए नदिया के पार फिल्म में बी सोले फिल्म में सी दिलवाले फिल्म में डी इंद्र सभा फिल्म में आपका सही ओप्सन हो जाएगा डी इंद्र सभा फिल्म में इस फिल्म में पूरे एकत्तर गाने हैं सवाल नमबर पाँच एसिया महादीप में कुल कितने देश हैं आपका ओप्सन है ए चालिस देश बी पचास देश सी सैंतालिस देश दी अर्टिस देश आपका सही ओप्सन हो जाएगा बी पचास देश सवाल नमबर छे कौन सी पक्छी कान से देख सकती है आपका ओप्सन है आपका सही ओप्सन हो जाएगा डी चमगादर सवाल नमबर साथ आजादी के समय भारत की जनसंखिया कितनी थी आपका ओप्सन है आपका सही ओप्सन हो जाएगा सी ताइटिस करोर सवाल नमबर आठ है भारत की राजधानी कब कौलकता से दिल्ली की गई थी आपका ओप्सन है आपका सही ओप्सन हो जाएगा A.1951 में सवाल नमबर नौ है भारत कितने देशों के साथ अपनी सीमाएं साज़ा करता है आपका ओप्सन है A.10 देशों के साथ B.12 देशों के साथ C.7 देशों के साथ D.9 देशों के साथ आपका सही ओप्सन हो जाएगा C. साथ देशों के साथ सवाल नमबर दस है भारत में चंदन की लकरी के लिए परसिद राज्य कौन सा है A. आपका ओप्सन है A. पस्चिम बंगाल राज्य B. बिहार राज्य C. करनाटक राज्य D. सिक्कीम राज्य आपका सही ओप्सन हो जाएगा C. करनाटक राज्य सवाल नमबर 11 है ताज महल का निर्मान किस नदी के किनारे किया गया है आपका ओप्सन है A. गोदाबरी नदी के किनारे B. यमुना नदी के किनारे C. गंगोत्री नदी के किनारे D. गोमती नदी के किनारे आपका सही ओप्सन हो जाएगा B. यमुना नदी के किनारे सवाल नमबर 12 है भारत में किसे फांसी की सजा नहीं दी जा सकती है आपका ओप्सन है A. गर्बवत्ती महीला को B. पागल को C. नावालिक बच्चो को D. उप्युक्त सभी को आपका सही ओप्सन हो जाएगा D. उप्युक्त सभी को सवाल नमबर 13 है फांसी की सजा कितने बजे दी जाती है आपका ओप्सन है A. सुबह के चार बजे B. सुबह के तीन बजे C. सूड़िये उद्दै से पहले D. कभी भी दी जा सकती है आपका सही ओप्सन हो जाएगा C. सूड़िये उद्दै से पहले सवाल नमबर 14 है भारत में डाग प्रता का प्रचलन किस सा सकने किया था आपका ओप्सन है A. सा जहाने B. सेर सा सूरी ने C. अकवर ने D. जहांगीर ने आपका सही ओप्सन है B. सेर सा सूरी ने सवाल नमबर 15 है स्वार मंडल में कौन सा ग्रह प्रीथवी जितना बरा है आपका ओप्सन है A. सुक्र ग्रह B. बुद्ग ग्रह C. वरुन ग्रह D. अरुन ग्रह आपका सही ओप्सन हो जाएगा A. सुक्र ग्रह दोस्तो आखरी सवाल आपके लिए जिसका जवाब आपको नीचे कमेंट बॉक्स में देना है तो सवाल है कौन सा देश भारत के साथ सबसे लंबी सीमा साज़ा करता है A. भूटान देश B. बंगला देश C. अफगानिस्तान देश D. पाकिस्तान देश दोस्तो इसका जवाब आपको नीचे कमेंट बॉक्स में देना है